हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास भी रेडमी का फ़ोन है और यहां पे आपको नेटवर्क को लेके दिक्कत आ रही है कि आपके सिम में नेटवर्क नहीं आ रहा है या फिर आता है तो चला जाता है, या आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो इसको हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। मैं आपको कुछ सेटिंग बताने वाला हूं, आप उस सेटिंग को करिए और आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। सबसे पहली चीज़, आप यहाँ पे दो सिम चला रहे होंगे अपने फ़ोन में या एक सिम चला रहे होंगे। अगर आप दो सिम चला रहे हैं तो उस सिम को पहले नंबर पे रखिए जिस सिम से आप नेट चला रहे हो। ज़्यादातर लोग जियो सिम को ही यूज़ करते हैं नेट चलाने के लिए भी, तो जियो सिम को आप पहले नंबर पे रखिए और बाकी को दूसरे नंबर पे रखिए। फिर अगली चीज़, आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। यहाँ पे आप SIM card and mobile network पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको मिलेगी दोनों सिम, इस पे टच करें और यहाँ पे आपको मिलेगा टर्न ऑन, ये शायद आपका बंद होगा, इसे चालू करिए और दूसरे को भी चालू कर दीजिए। शायद आपने सिम बंद कर दी होगी। जियो पे आप टच करोगे यानी सिम पे टच करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा वोल्टी, दोनों पे चालू करिए। मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करिए, आपका ये ऑटोमेटिक सेट होना चाहिए, इसे बंद मत करिएगा। देखिए अभी से ही हमारे नेटवर्क आ गए हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप दूसरे सिम पे भी टच करिए, यहाँ पे आपको मिलेगा वोल्ट ई, इसे भी चालू कर दीजिए। अगर दोनों पे मिलता है तो दोनों पे चालू कर दीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, इस पे टच करके इसे भी एल टी ई कर दीजिए। मोबाइल नेटवर्क ऑटोमेटिक पे सेट होना चाहिए, जैसे कि मैंने कहा था। बैक करिए, यहाँ पे नेट देखिए आपका नेट कौन सी सिम से चले। अगर आप नेट चलाने में दिक्कत आ रही है आपको तो यहाँ पे डुअल फोर जी मोड को चालू करिए। एडवांस सेटिंग पे जाइए, यहाँ पे आपको डाटा रोमिंग बंद कर देना है। अगर आप नेट चला रहे हो, आपका नेट नहीं चल रहा है तो आप इसे चालू करिए, वरना डाटा रोमिंग बंद कर दीजिए। इससे क्या होगा, यहाँ पे आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी और अपने फ़ोन को भी एक बार रीस्टार्ट करके देख लीजिएगा, आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।